Hello friends, welcome to Mama's kindergarten. Friends, आज के वीडियो में है मेरे पेरेंट्स की सीक्रेट रेसिपी तिल के लड्डू बनाने की। इसे बनाने के लिए हमने लिए हैं एक किलो तिल, एक किलो मूंगफली, दो किलो गुड़, आधा किलो खजूर, पाव भर गोंद, सौ ग्राम काजू, सौ ग्राम बादाम, दस ग्राम सौंठ, दस ग्राम सफ़ेद काली मिर्ची, ढाई सौ एम एल घी और मतीरा मिर्ची दो सौ ग्राम। इस रेसिपी को बनाने के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप है वो है सभी इंग्रेडिएंट्स को रोस्ट करना। तिल और मूंगफली को अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे और जो ड्राई फ्रूट्स हैं मतीरा मिर्ची, काजू और बादाम, उन्हें केवल मॉइस्चर रिलीज़ करने जितना रोस्ट करेंगे कुछ सेकंड्स के लिए, ताकि उसमें जो मॉइस्चर हो वो रिलीज़ हो सके। तो सबसे पहले हम सिकी हुई मूंगफली को मिक्सर में ब्लेंड करके एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे। हमें इसे दरदरा पीसना है। इस तरह से थोड़ी थोड़ी करके हमने ऑलमोस्ट सारी मूंगफली मिक्सी में ब्लेंड करके उसमें ऐड कर दी है। नेक्स्ट हम तिल को मिक्सी में ब्लेंड करके और एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे। हमने तिल भी सारे पीस लिए हैं मिक्सी में थोड़े थोड़े करके और इन्हें हम मूंगफली वाले मिक्सचर में ऐड कर देंगे। मतीरा मिर्ची को भी हम मिक्सर में बारीक पाउडर बना के ड्राई इंग्रेडिएंट्स वाले सभी मिक्सचर में मिक्स कर लेंगे। नेक्स्ट हम बादाम का भी पाउडर बना लेंगे और उसे भी हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स के साथ ऐड कर देंगे। यहाँ पे काजू को भी पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करके उसे भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स में ऐड कर दिया है। लास्ट हम सौंठ और काली मिर्च को अच्छे से कूट के इसका भी पाउडर बना लेंगे और इसे भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स के साथ मिक्स कर देंगे। ये जो गोटा है खोपरा, इसे हमने बारीक बारीक काट लिया था और इसे भी मिक्सर में ब्लेंड करके पाउडर कन्वर्ट कर लिया है। इसे भी हमने उसमें ऐड कर दिया है। यहाँ पे खजूर है, आप चाहें तो इन्हें बारीक बारीक काट लीजिए और चाहें तो इसे इस तरह से मिक्सर में ब्लेंड कर दीजिए। नेक्स्ट यहाँ पे हम 250 ml घी को कढ़ाई में ले चुके हैं और जो गोंद है, बारीक वाला गोंद है, इसके फूले हम तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास गोंद मोटा है तो आप उसे मिक्सी में थोड़ा बारीक कर सकते हैं। गोंद के फूले तैयार कर लेने के बाद उसी कढ़ाई में हम लगभग एक टेबल स्पून घी रख के जो गुड़ हमने लिया है उसे थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालेंगे। गुड़ को हम फोड़ के या चक्कू की हेल्प से बारीक बारीक कर लेंगे और इसमें एक पतली सी पात बनाएँगे। यहाँ पे आधा कप दूध भी ऐड किया है पात बनाने के लिए।
जब गुड़ अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाएगा, इस मोमेंट पे यहाँ पे जो पिंड खजूर हमने ली है उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसमें मिक्स करेंगे ताकि जो खजूर है वो भी सॉफ्ट हो जाए। गुड़ की जो कंसिस्टेंसी है, गुड़ की पात की, वो चेक करने के लिए आप थोड़ा सा गुड़ साइड में ले लीजिए और इस तरह से एक लड्डू बना के चेक कर लीजिए। अगर लड्डू सॉफ्ट सा बन रहा है तो हमारी पात रेडी है। इस मोमेंट पे गैस पे से उतार देंगे गुड़ को और नीचे उतार कर थोड़ा थोड़ा गोंद और थोड़े थोड़े ड्राई इंग्रेडिएंट्स थोड़े थोड़े करके मिक्स करते जाएंगे। चूँकि ये क्वांटिटी ज़्यादा है तो कढ़ाई में मिक्स नहीं हो पा रही है, तो इसे हम थोड़ा थोड़ा करके एक दूसरे बर्तन में ऐड कर लेंगे। ट्रांसफ़र के इसे दूसरे बर्तन में और हाथों की हेल्प से इसे मिक्स करते जाएंगे और एक साथ कर लेंगे। इस तरह से बनाए गए लड्डू बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, जिन्हें बच्चे और बूढ़े बहुत ही आराम से खा सकते हैं। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं अभी गुड़ गर्म है तो हल्के हल्के हाथों से इसे एक साथ किया जा रहा है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स और गुड़ और खजूर की पात जो है उसमें। आप चाहें तो रेसिपी में से सौंठ और सफ़ेद काली मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको उसका टेस्ट नहीं पसंद हो। यहाँ पे सारा मिश्रण एक साथ हो चुका है। यहाँ पे एक छोटा सा स्टेप आप फॉलो करेंगे तो लड्डू बनाना बहुत आसान हो जाएगा। जो भी मिक्सचर है उसे हम ब्लेंडर में ऐड करते जाएंगे और थोड़ी थोड़ी देर के लिए मिक्सी में चर्न कर लेंगे। कुछ सेकंड्स के लिए आप मिक्सी में ब्लेंड करेंगे इसे तो ये वापस से एकदम अच्छे से एक साथ हो जाएगा और जो इंग्रेडिएंट्स हल्का फुल्का तेल छोड़ेंगे उससे ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और इसके लड्डू बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। बस हम थोड़ा एक एक करके इसके बनाते जाएंगे और इन्हें एक साइड रख लेंगे। तो थी ये मेरे पेरेंट्स की स्पेशल रेसिपी तिल के DRYFRUITS LADDU बनाने की। अगर आपको भी ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.